एलो बच्चों, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और सारे COVID के precautions ले रहे होंगे और अपनी पढ़ाई जहें बहुत अच्छे से कर रहे होंगे क्यों क्योंकि हाफ एले exam सारे हैं जिनका नाम सुनते ही हमारा जो blood pressure बहुत increase हो जाता है अच्छे के टेंशन आने लगती है और बहुत तरह के thoughts आते हैं बट हमें बिल्कुल भी डरने की जरुवत नहीं है बिकोज हम unacademy के साथ पढ़ रहे हैं और unacademy is the largest learning platform in India the biggest learning platform in India जहां पर आप पढ़ रहे हैं top educators से जी हाँ unacademy पर जो educators होते हैं यानि की जो आपको पढ़ाते हैं they are the top educators of India so you learn the best and you get to learn the best from the best तो यादा benefits ही benefits हैं तो आपको किसी भी class के लिए पढ़ना हो आप class 1 में हो कि class 12 में हो आपको science पढ़ना हो math पढ़ना हो English पढ़ना हो Hindi पढ़ना हो chemistry पढ़ना हो bio पढ़ना हो कोई भी subject पढ़ना हो तो unacademy is the place in fact अगर आपको कोई competitive exams के लिए भी prepare करना है ना जैसे UPSC या J-Mains या UGC net तो unacademy is the place again because unacademy in courses पे भी अपने course offer करते है इन exams के लिए इन preparation के लिए भी there are so many courses on unacademy अब आपको क्या करना है आपको सिर्फ unacademy का जो app है उसको download करना है enroll yourself to any of the subjects of your choice and do not forget to use my code PJAIN10 क्योंकि अगर आप मेरा code यूज करते है तो आपको सीधा सीधा 10% discount मिलता है 10 10 10% yes 10% आपको flat discount मिलता है कोई भी course पे कोई भी class के course पे अगर आप मेरा code यूज करते हैं जो की screen के नीचे भी दियावा है PJAIN10 अब आप सोचोगे unacademy पे हम subscribe करें क्यों मैं कहूंगी और आप कर लो ऐसा तो होगा नहीं और होना भी नहीं चाहिए क्योंकि जब तक हम पूरा ठोक बजा के नहीं देख लें कि हमें क्या benefits मिल रहा हमारा मन नहीं बानता है ना तो मैं आपको बताती हूं अगर आप subscribe करेंगे तो आपको क्या benefits मिलेंगे benefits ही benefits मिलेंगे बलकि मैं यह कहूं तो भी गलत नहीं होगा क्यों क्योंकि unacademy पे इतने benefits मिलते हैं पहला तो आप टॉप एजुकेटर से पढ़ते हैं तो आप best सीखते हैं और best लोगों से सीखते हैं unacademy पे उसके बाद unacademy आपको study material देता है यानि कि आप जिस भी course या जिस भी subject के लिए enroll करते हैं उसका पूरा study material unacademy आपको देगा आपका unacademy study plan करके भी देगा कि आपको कौन से chapter कैसे पढ़ने हैं कब तक पढ़ने है unacademy आपका पूरा syllabus बहुत अच्छी से cover कराएगा revision sessions होंगे practice test होंगे mock test होंगे weekly report भी आपको मिलेगी कि पूरा जो हफ्ता था पूरी जो week थी आपने कैसे improve किया कहां कहां improve किया कहां improve कर सकते हैं आपकी पूरी week की जो progress report है वो आपको weekly basis पे मिलेगी आप लाइब अपने कोई भी academic doubts जो है educator से पूछ सकते हैं plus educators जो questions आप से पूछते आप उसका भी answer दे सकते हैं quiz होते हैं box test होते हैं practice test होते हैं और मैं पूरे दिन आपको unacademy के benefits बता सकती हूं लेकिन तब भी benefits खतम नहीं होंगा आपको क्या करना है आपको बहुत छोटी सी ची unacademy का app download करने के बाद आपको जो course पढ़ना है अपने पसंद का आप वो पढ़ सकते हैं और आपको मेरा code use करना है क्योंकि तभी तो आपको 10% off मिलेगा तो जब सस्ते में काम हो रहा है तो और को जाना so unacademy is the place जहां पे आपको सारे benefits मिलेंगे और within a week within a week आपको अपने results इंप्रूफ होते भी दिखेंगे तब किस चीज़ का वेट करेंगे just download the unacademy app right now यह तो थी unacademy की बाते unacademy के benefits बट मैंने अपने आपको ते इंट्रोडियूस ही नहीं किया so my name is Pratikshar Jaina I am one of the educators at unacademy I teach social science to grade 7 and I have done my bachelor of arts in psychology from Delhi University तो यह था मेरे बारे में अब आते हैं कि इस पूरे वीडियो में आपको पढ़ाऊंगी क्या तो मैं civics का chapter 1 जो कि है on equality वो मैं आपको पढ़ाऊंगी पर उससे पहले बहुत जरूरी है कि हम यह जान ली कि जो subject हम पढ़ने वाले उसका क्या meaning है क्योंकि मेरा इसा मानना है मैं आपको chapter पढ़ाऊंगी आप chapter आप exams भी बहुत अच्छे से clear कर लेंगे एस कर लेंगे बहुत अच्छे मांग सा जाएंगे उसमें मुझे कोई डाउट नहीं है you can do it and I know that but हमारी knowledge incomplete रहेगी अगर हमें यही नहीं पता होगा कि जो subject हम पढ़ रहे हैं उसका क्या meaning है और क्यों पढ़ रहे हैं हम तो हमारी knowledge चॉपी स्रेंग कंप्लीट ही रहेगी ना और अनकाडमी we believe knowledge is the most powerful weapon anyone can have so अनकाडमी में अनकाडमी की educator मैं सिर्फ आपको चैप्टर ही नहीं पढ़ाऊंगी मैं पहले आपको बताऊंगी कि यह जो word है civics जो हम चाप्टर जो हमारा subject है जिसका हम चैप्टर पढ़ेंगे इस civ इसका बहुत ही आसान सा मतलब है the study of rights and duties of citizens. Rights यानी अधिकार हमारे as citizens क्या अधिकार है और duties यानी हमारी जिम्मेदारिया है तो हमारे क्या अधिकार हैं हमारी क्या जिम्मेदारिया है as Indians as citizens of India हिंदुस्तान की नागरिक इंडिया के नागरिक होने के तौर पे हमारी क्या rights हैं हमारे क्या duties हैं वो हम जिस subject में पढ़ते हैं उसको हम कहते है civics तो I hope आपको clear होगा कि जो subject आप पढ़ रहे हैं उसका क्य मीनिंग है अब next time जब भी आप अपनी civics की book खोलोगे तो आपको एकदम से click करना चाहिए कि आज जो मैं अपने कुछ rights या duties के बारे में ही पढ़ने वाला हूं या पढ़ने वाली हूं ठीक है तो यह था civics का मतलब अब हम आते हैं अपनी chapter पे जिसका नाम था on equality तो पहले कि सबसे first and foremost सर्व प्रथम हमें कुछ सीखना है तो हमें पहले ही जानना होगा कि यह जो टर्म है इक्वालिटी इसका मतलब क्या है क्योंकि अगर हमें टर्म ही नहीं पता होगा कि पूरा chapter किस बारे में और हम पढ़ भी लेंगे तो obviously कोई sense नहीं बनता कि हमें equality नहीं पता और हमने पूरा chapter पढ़ लिया हमें यह नहीं पता रामायन में राम कौन थे और हमने पूरी रामायन पढ़ ली तो एकदम बहुत illogical लगता है इसम कोई sense ही नहीं है इस बात का तो obviously पहले हम पढ़ेंगे equality क्या है एक line I'm sure आपने समने सुनी होगी in fact पहली की classes में आपने प is equal before the law but किस वे में equal हमने कह दिया equal before the law everyone is equal you are equal I am equal before the law but equal किस वे में equal किस you know किस बेसिस पर हम कह रहे है कि everyone is equal so equal in terms of status rights and opportunity means equality हमारा status कॉंसी position है हमारी क्या class है हम समाज में कि स्टेटीस को hold करते हैं हमारे क्या अधिकार है और हमारे जो opportunities हैं यानिक यह Statement and The New-gamer कितने यूरव नःट नई चीज़तें को अवेल कर सकते हैं हमारी और यह इसी मोडने हैं उस basis पे हम equal है और इसका मतलब है कि everyone нач आप भी मैं भी हम सब का जो एक्वालिटी है that is in terms of status rights and opportunity so the state of being equal in terms of status rights and opportunity means equality अब इसे equality से होता क्या है और क्यों हमें equality चाहिए तो हमें equality इसलिए चाहिए क्योंकि जब equality होगी जब सब समान होंगे जब सब equal होंगे तो कोई discrimination नहीं होगा कोई भेदभाव नहीं होगा धरम के basis पे religion के basis पे कोई भेदभाव नहीं होगा race and caste यानि कि जाती के basis पे कोई भेदभाव नहीं होगा जेंडर यानि की link के basis पे भी कोई भेदभाव नहीं होगा जब कोई भेदभाव नहीं होता तो उस state को हम अगर मैं आसान शब्दों में कहूं आसान definition में कहूं तो जब कोई discrimination कोई भेदभाव नहीं है तो उस state कम कहते है equality और जो कानून है जो law है इंडिया का या जो constitution है यानि कि जो हमारी इंडिया की जो rule book है जिसमें सारी rules and regulations सारी laws लिखे वे हैं उस constitution में लिखा है that every individual is equal before the law आप भी equal है मैं भी equal हूँ जो हमारे देश के president है वो भी एक equal इंसान है before the law so that is what equality means अब इस equality के जो idea that everybody is equal before the law उसी का उसी के idea के basis पे एक और idea है जिसका नाम है universal adult franchise जो हमने six standard में भी पढ़ा था थोड़ा सम recap करते है recall करते हैं कि यह क्या था तब equality तो हमने समझ लिया कि everybody is equal before the law in terms of status rights and opportunity no one should be discriminated on the basis of their religion, caste, gender etc बट इस equality का idea जो है the idea of equality है समानता का जो एक आइडिया है इसी का एक extension आप कह सकते हो इसी का एक extended part आप कह सकते हो universal adult franchise अब यह क्या कहती है यह यह कहती है कि जो हमारी Indian democracy है जो भारती यह लोग संत्र है उसमें जितने भी एडल्स है अब एडल्स कौन होते है एडल्स जो भी 18 साल या 18 साल से उपर है यानि 18 साल की जो एज है उससे उपर के लोग है उससे बड़ी लोग है वो सब all of them are allowed to cast their vote यानि कि जब भी elections होते हैं तो 18 18 साल से उपर की लोग अपना वोट डाल सकते हैं irrespective of their religion education qualification caste status कुछ भी everybody is equal हर कोई डाल सकता है यानि कि आप कौन से धर्म से हो यह कोई matter नहीं करता आप कितने पड़े लिखे हो आप 12th pass हो या फिर आप बहुत highly qualified MBA या कुछ और बड़ी डिगरी होड करते हो कुछ फरक नहीं पड़ता if you are 18 और above the age of 18 then you have the right to vote आप अपना जो है मतदान कर सकते हैं आप बोट डाल सकते हैं अभी तो आप बहुत छोटे हैं अभी आप कितने 10 to 12 years के होगे 7th standard में sorry 11 to 12 years के बीच में कुछ age होगे आपकी अभी तो आप बहुत छोटे हो but when you turn 18 जब आप 18 साल के होगे तब आपको य representatives कौन होंगे आपके leaders कौन होंगे जो देश चलाएंगे आपके representatives कौन होईंगे यान कि MLA MP जो कि हम आगे वादे चाप्टर में थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे but as soon as you turn 18 you have this right to vote irrespective of आपकी धरम से बिलोंग करते हो आप Hindu हो आप मुसल्मान हो आप Christian हो आप Jain हो आप Parsi हो कोई भी धरम के आप हो आप सिख हो या फिर आप किसी भी X Y Z किसी भी धरम के हो कोई matter नहीं करता आप कितने पड़ेवे हो अगर आप 18 साल के हो गए हो तो आप you have the right to vote आप हो डाल सकते हो एक equality का आप एक से का एक यृडया घ्रीन सभार राइनटומר में पड़ा भी हो पड़ा से यात करो बच्छे नहीं सब्यक्राइब जाता हो की पाट की यूनिवर्सल अदर फ्रेंचाइज की बात की हमारा Constitution कहता है everybody is equal before the law but क्या हम सच में equal है do we really believe in equality क्या हम यह समानता कर जो हमारे Constitution में लोग बन गया कि everybody is equal क्या हम इस पे believe भी करते हैं is everyone really equal तो मैं क्या करूंगी मैं आपसे कुछ questions पूछूँगी जो कि हमारे day to day life से जुड़ेवे हैं आपको क्या करना है आपको खुद को ही answer देना है मुझे तो आप answer करना ही सकते क्योंकि pre recorded video है तो आपको क्या करना है यह self analysis है आपको खुद की ही जो situation है आसपास वो analyze करनी है और फिर आप पूचेंगे कि क्या हम सच में equality में believe करते हैं और क्या सच में सब लोग equal हैं तो मैं कुछ questions आपको पूचूँगे और आपको yes or no में खुद को ही answer करना है ताकि आपको पता चले क्या हम सच में equal हैं और क्या equality सच में exist करती है तो मेरा पहला question जो day to day life से ही जुड़ावा है वो यह है कि does your servant or house help sit on the same sofa or chair where you sit or do this sit on the floor मतलब कहने का मतलब यह है कि आपके घर में जो servants है जो house help है याने कि आपकी जो maid है या आपके घर में कोई cook आता है या फिर घर में कोई guard है या फिर आप भू सकते हैं आपकी ही parents किसी दूसरे घर में ऐसी काम कर रहे हैं हो वो servant हो किसी घर में या driver हो या cook हो तो आपको इसलिए पितना अता अपने आपसे पूछ रहे है कि जो आपके घर की जो ऐसे servants है क्या वो सेम जगे पर बैठते हैं वो सेम चेर पर बैठते हैं जहां आप लोग बैठते हो या फिर आप से बात करते हुए वो जमीन पर बैठते हैं और आप सोफे के ऊपर बैठते हुए हो तो आप अपनी यह नो खुद को यह आंसर करो 90% of the cases में जो servants हैं, in fact 95% of the cases में जो servants है या house help है हमारी तो हमारी घर के कामों में help करते हैं वो उस जगे पे नहीं बैठते जहां हम लोग बैठते हैं हम अपर क्लास वाले लोग जहां बैठते हैं या जा आप लोग बैठते हो वह वहां नहीं बैठते वह जब आप लोगों से या घर के मालिक से बात कर रहे होते हैं तो वह जमीन पर बैठते हैं और जो घर के लोग होते हैं वो चेर या सोफे पर बैठते हैं तो एक हायरार की ह बेट रहे हो और आपके servants नीचे बेट रहे हैं अभी एक्वालिटी है कि नहीं वो तो आपको खुद को आंसर करना है yes or no में कि यह जो situation यह जो question मैंने पुछा है क्या सच में सही है क्या आपके घर में यह apply होता है मेरा आपसे दूसरा question does your servant or house help eat and drink in the same plate or glass as you or do they have separate cut clary यानि कि इसका यह मतलब है क्या आपके घर में जो servants है या आपके घर में जो house help है जो आपको घर के काम में जो help करते है क्या वो same plate में खाते हैं क्या वो same glass में पानी पीते हैं जिनमें आप या आपकी family members खाते हैं या फिर आपकी घर में उनके लिए separate cut clary यानि कि separate चमच फ्लेट ग्लास अलग रखी भी आपकी मम्मी या दादी ने या पापा ने जो भी आपके घर में head है उन लोगों ने क्या separate cut clary इन लोगों के लिए रखी भी है अगें 95% of the case में इसका आंसर भी होगा येस कि servant और house help के लिए हमारे घर में अलग cut clary है अलग plate है, अलग glass है, अलग spoon है जिसमें वो लोग खाते हैं जो plates में हम खाते हैं वो लोग उसमें नहीं खाते हैं अगर ऐसा आपकी घर में नहीं होता है तो एक exceptional case हो सकता है मैं ये नहीं कहारी कि हर घर में ये होता है बट एक exceptional cases हो सकते हैं बट 95% of the cases में 95% of the घर में जो भी upper class है जो भी ameer लोग है या इवन upper middle class है वहाँ पे servants के लिए अलग glass और plate होती है अगर थर्ड question अब आपसे पूछूँ कि have your parents ever asked you to be friends with children of a particular community or to avoid being friends with children from a particular community कहने का मतलब ये है कि क्या आपके parents ने कभी आपको ऐसा कार है कि बेटा या बेटी तुम उसी community के दोस्त या उसी धरम के दोस्त लोगों पो अपना दोस्त बनाओ कि एक particular community या particular धरम के लोगों को अपना दोस्त मत बनाओ 60% of the cases में ऐसा होता है कि parents do say and parents do decide कि आपके friends कौन होंगे और अगर वो कुछी particular religious community के हैं तो हो सकता है वो कहेंगे कि इस community के लोगों को अपने दोस्त मत बनाओ कि इस particular community के लोगों को ही अपना दोस्त बनाओ कि यह हो सकता है जरूरी नहीं है आपके parents बोलते हो बट जादा तर आज भी rural areas में यानि कि जो छोटे गाहों है या छोटे टाउन से वहां पे parents बोलते हैं अपने बच्चों को कि एक particular धरम particular community के लोग बच्चों को ही अपना दोस्त बनाओ case 4 यानि कि मेरा चौथा सवाल आपसे यह है कि ask your mother, sister और any other working woman in your family or acquaintance whether they receive the same pay as their male employee यानि कि कहने का मतलब यह है कि आप अपनी ममी से पूछो या अपनी बेहन से जाकर पूछो या कोई भी ऐसी आपकी family में जो women है या कोई भी ऐसी आपके जान पर चान में एसी कोई lady है जो वोकिंग लेडी है, वोकिंग वोमन है, यानि कि कोई जॉब करती है, तब उन जॉब करने वाली लेडीस से पूछो, कि क्या उन्हें सेम पे मिलती है, as compared to their male employees, यानि कि जो आदमी है, जो मेर है, उनका और लेडीस का जो पे है, जो सालरी है, क्या वो सेम होती है, given वो दौ दौनों सेम काम कर रहे हैं, इसका answer भी आपको no में ही मिलेगा, कि women employees और male employees होती है, 98% of the cases में, इनके सालरी सेम नहीं होती, given the fact, दौनों सेम काम कर रहे हैं, फिर भी इनकी सालरी सेम नहीं होती, तो अब मैं आपसे पूछती हूँ, हमने equality पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि constitution के according, everybody is equal before the law, we cannot discriminate anyone on the basis of their religion, caste, gender, status, but इस इन चार questions जो मैंने आपसे पूछे, इनके बाद क्या आपको लगता है क्या हमारे आस पास सच में equality है, well, हो सकता है equality हो, हो सकता है जो मैंने आपसे questions पूछे, वो आपकी case में valid नहीं हो, आपके घर में apply नहीं होते हो, आपकी community, आपकी society में apply नहीं करते हो, but हो सकता है कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे, जो इस वीडियो देख रहे हैं, जहांपे जिनके घर में, जिनके parents, यह सब चीज़ें, यह सब practice करते हो, तो, again वही question आता है, क्या हम सच में equal हैं, क्या हमारे आसपास जो भी surroundings हैं, क्या वहाँ equality exist करती हैं, तो, well, जहां equality exist नहीं करती, वहाँ होती है, inequality, और इंडिया में, जो है, the most prominent forms of inequalities in India are, यानि कि जो inequalities जो इंडिया में exist करती हैं, वो कौन-कौन से basis, कौन-कौन से forms में होती है, तो, कास system के basis पे सबसे जादा inequality है, अगर आप urban areas में रहते हैं, यानि की बड़े शहरों में रहते हैं, तो, हो सकते हैं तिनी, visible आपको नहीं हो, इतना दिखाई नहीं दे, की caste system की inequalities हैं, बट आज भी छोटे गाओं में, caste identity हमारी जाती के basis पे हमारी जो पहचान है, तो, बहुत important होती है, और अगर आप urban areas में रहते हैं, या किसी भी area में रहते हैं, तो मेरा एक simple से एक छोटी सी activity आपके लिए है, आप newspaper खोलो, उसमें एक matrimonial column होता है, यानि वो शादियों का कि इस type की लड़के चाहिए, उस type की लड़के चाहिए, एक matrimonial section होता है, उसको खोलो, और उस उपड़ से नीचे से आपको दिखेगा, diamond girl needed, पंजाबी girl needed, XYZ girl, हर caste का नाम लिखावा होता है, कि उसी particular caste की हमें लड़का या लड़की चाहिए, तो इससे तो हमें सीधा सीधा पता चलता है ना, caste is so much important, even today, चाहे वो rural areas हो, चाहे वो urban areas हो, caste system exist करता है, और उसके कारण बहुत सारी inequalities इंडिया में exist करती है, कार सिस्टम की inequalities का एक और extension है, exploitation of the Dalits, इसके बारे में अभी हम थोड़ी डिटेल में पढ़ने वाले हैं, बट दलित एक community होती है, जिनका बहुत शोशन होता है, exploitation होता है, उनके right to equality is violated most of the time, इसाब अभी हम पढ़ने वाले हैं, इसके अलावा, class की basis में भी inequalities होती है, अपर क्लास, middle class, lower class, तो अपर क्लास की इतनी inequalities face नहीं करते हैं, बट जो lower class है, obviously वो बहुत जादा inequalities face करते हैं, religion यानि धरम के basis पे हमारे इंडिया में बहुत सारी inequalities है, and lastly gender यानि link, male, female या कोई भी और gender हो, इतने सारे genders होते हैं, इन genders के basis पे भी inequality होती है, ये कुछ phase थे जिसमें inequalities इंडिया में exist करती है, and now we will study exploitation of the Dalits, जो की caste system का ये एक extended form of inequality है, तो पहले हम समझेंगे ये Dalit term क्या है, so Dalit is a term which the lower caste use to address themselves, यानि की कहने का मतलब ये है, कि जो lower caste वाले लोग होते हैं, they use a specific term for themselves, जिससे वो खुद को identify करते हैं, और जिससे वो चाहते हैं कि दूसरे लोग भी उनको identify करें, और उस term का, जिससे लोग identify करते हैं, जिससे उनकी caste identity मालूम पढ़ती है, वो term है Dalit, so Dalit का मतलब होता है broken, यानि की टूटा हुआ, अब broken टूटे वे words से जो lower caste है, ये basically ये indicate करना चाहती है, कि उनके साथ कितने भेदभाव हुए हैं, कितना उनका exploitation हुआ है, पहले भी होता आया था, और आज भी होता है, तो इक Dalit term से lower caste basically ये indicate करना चाहते हैं, कि कितना how much they have been discriminated over the years, कितने उनके जो rights हैं, जो अधिकार हैं, वो violate होते हैं on daily basis, तो Dalit is basically a term जो lower caste use करते हैं, to address themselves and to indicate all forms of discrimination which they have faced in life, अब ऐसे ही एक बहुत famous Dalit writer थे, जिनका नाम था ओम प्रकाश वाल मिकी, और उन्होंने अपनी autobiography जिसका नाम था जूटन, यानि कि इस autobiography में जूटन में उनने ये पताया, कि ऐसा Dalit उनने कितने सारी किस-किस साइट के discriminations face किये थे, क्या-क्या उनके साथ गलत चीज़ें हुई, क्या-क्या भेद भाव हुए उनके साथ, कितनी inequalities उनने life में face करी है, यह सब उनने अपनी autobiography यानि कि जीवन का था, जिसका नाम था जूटन, उसमें उन्होंने बहुत अच्छे से विस्तार से बहुत डीटेल में बताया, पर क्या बताया, कि जब वो student थे, यानि कि आपकी ही age के होंगे, जब वो student थे, तो class में उनने दूसरे बच्चों से एकदम अलग बैठना पड़ता था, या फिर उनको जमीन पर बैठना पड़ता था, so they had to sit away from other students in the class, और he had to sit on the floor, जमीन पर बैठ कर उनको पढ़ना पड़ता था, कि जो teacher है वो क्या पढ़ा रही है, सबस्थ लिए भी एक kind of inequality ही है, जो उनके साथ हुई, जो उनने face करी, इसके अलावा उनको school और playground को ज़ाड़ू मारना पड़ता था, he had to sweep school and playground whole day, पूरा पूरा दिन उनको ज़ाड़ू मारना पड़ता था, अपने school में, या फिर playground में, तो जहां दूसरे बच्चे अच्छे class में बैठ के अपना पड़ते थे, वहीं इनको ज़ाड़ू लगाना पड़ता था, तो ये इतने extreme discrimination दलित के साथ होते हैं, वो उन्होंने अपने book जूटन में बताया है, कि दलित को कितना exploitation सेहना पड़ता है, कितनी inequalities होती है, वो सब इस book में उन्होंने अच्छे से बताया है, आज भी अगर आपको ये लग रहा है कि दलित exploitation बहुत पुरानी बात है, तो वो ऐसा नहीं है, क्योंकि आज भी कास्ट के basis पे दलित का जो exploitation होता है, आज भी आए दिन newspaper में या टीवी चानल्स पे हमें ऐसी reports सुनने को मिलती है, अब बात आती है dignity की, हमने ये पड़ा inequalities क्या होती है और दलित का कितना exploitation होता है, बट जब जब किसी का exploitation होता है, whenever any person is treated unequally, यानि कि उनको किसी basis पे discrimination होता है उनका, इसका मतलब है उनकी dignity violate हो रही है, dignity का क्या मतलब है, dignity refers to the thinking of oneself and other person as worthy of respect, यानि कि हम भी इज़त के काबिल है, यह जो एक thought process है, उसी को कहता है dignity, आप भी इज़त के लिए eligible है, मुझे भी इज़त चाहिए life में, हमको चाहिए इज़त, ठेला, so dignity refers to our thought of being worthy of respect, यानि अगर मैं short में बोलू, तो self respect, यानि खुद के लिए इज़त के भाव होना, खुद के लिए इज़त की feeling दोना, कि दूसरे लोग मजा की equally treat करें, और अच्छे से respect करें मेरी, उसको हम कहते है dignity, तो अगर हम ओम प्रकाश वालमी के जी का case देखें, जूटर में, तो उनकी dignity violate हुई थी, किसके तुरू, उनकी schoolmates ने उनको unequally treat किया, उनको discriminate किया, उनकी caste के basis पे, lower caste पे, दलित होने के कारण, उनका discrimination हुआ, उनकी जो teachers थे, उनने भी उनको discriminate किया, उनको पूरे पूरे दिन जाडू लगवाते थे, उनको पढ़ने नहीं देते थे, जैसे दूसरे बच्चे पढ़ते थे, उनकी dignity violate हुई थी, उनके जो schoolmates थे, उनके जो classmates थे, उनके जो teachers थे, उन्होंने उनको यह feel कराया, that he is not equal to other students, तो ऐसे टाइप पे, जब हमें कोई feel करवाता है, या हम कभी feel करते हैं, कि I am not being treated equally, या कोई भेदभाव हो रहा है मेरे साथ, और किसी भी basis पे, religion के basis पे, gender के basis पे, अगर में साथ कोई ऐसा, you know, unequal treatment हो रहा है, या हम कभी feel करते हैं, कि कोई unequal treatment हो रहा है हमारे साथ, उसका मतलब है, हमारी जो dignity है, हमारा जो constitution है, वो क्या करता है equality के लिए, हमने अभी तद देखा equality क्या होती है, फिर हमने देखा, इंडिया में किस type की inequalities exist करती हैं, फिर हमने पढ़ा दलित के कितने exploitation होते हैं, दलित के साथ, अभी भी होते हैं, पहले भी होते थे, बढ़ हमारा constitution जो हम इतनी equality की बात कर रहे है, हमारा constitution में उसे क्या provisions है जो equality की बात करते हैं, हमारा constitution यानि कि वो book, एक rule book, जिस में लिखा है do's and don'ts, हम क्या कर सकते हैं, हम क्या नहीं कर सकते, क्या एक अफ़राथ है, क्या एक crime है, वो सब इस बुक में लिखा है जिसको हम कहते हैं Constitution में equality की कई बाते लिखी हैं तो क्या बाते हैं Constitution states that every person is equal before the law whether he or she is the president या फिर कोई आम जनता है आपके मेरे जैसे कोई common citizen है सबके लिए same rules है इसको आप ऐसे समझो आपके जो स्कूल में rules है जो time table है या कोई uniform है वो सारे बच्चों के लिए same है राइट लाइक एक particular dress code है कि first to fifth वाले बच्चे ये पहनेंगे 9 to 12 वाले बच्चे ये ही पहनेंगे तिक dress code है जो सबके लिए same है वैसे ही constitution एक book है जहां पर जो rules है जो laws है वो सबके लिए same है और एक ऐसा law है that every person is equal before the law president जितना higher position वाला आदमी इतना powerful person भी is same is equal before the law दूसरा है no person can be discriminated against on the basis of their religion, race, caste, place of birth और gender यानि कि हम किसी भी लोगों को discriminate नहीं कर सकते उनके धरम के basis पे उनकी जाती के basis पे उनके gender के basis पे या फिर वो कहां पैदा होए हैं उसके basis पे हम किसी को भी discriminate नहीं कर सकते हम उनको unequally treat नहीं कर सकते third every person has access to all public places including playgrounds, hotels, shops, wealth, markets हम सब को vegan access हम किसी भी public place पे जा सकते हैं कोई हमें enter करने से नहीं रोख सकता mind it it's all it's related to public places यानि जितने भी public places हैं जैसे playground हो गया कोई cinema hall हो गया theater हो गया hotels हो गया या कोई bazaar हो गया these all are public places जहां पे public जाती है so on the basis of religion या race हम किसी को भी यहां पे जाने से रोख नहीं सकते हैं fourth untouchability has been abolished यानि पहले के टाइम पे जो च्वाचूत होती थी कि इन लोगों को चू सकते हैं इन लोगों ने अगर चू लिया हमें या हमने इनको चू लिया तो हम polluted हो जाएंगे या फिर हम you know हमाई जो purity है वो खतम हो जाएगी तो यह चूआ चूत होती थी कि हम इसे चू सकते हैं इसे नहीं चू सकते यह जो प्रैक्टिस थी कि यह constitution ने बंद करवा दिया है it has been abolished in fact आज के टाइम पर अगर कोई untouchability का case आता है कोई file होता है पुलिस के पास तो इसके against बहुत strict actions लिये जाते हैं जो भी untouchability की practice करता है हमने यह भी जा लिया कि constitution में equality के क्या क्या provisions है बट अब बात आती है कि हमाई जो इंडियन democracy है यानि कि हमाई जो government हमने जो form करी है वो equality को कैसे इंप्लिमेंट करती है तो government implements equality two ways पहला law और दूसरा government programs है scheme law मतलब कानून तो government कानून जो है वो अच्छी तरीके से enforce हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह ensure करती है these laws protect every person's right to be treated equally जो कानून है वो ensure करती है कि हमारे rights है to be treated equally यह you know यह protect हो रहे है या कोई से वाइलेट कर रहा है तो वो law के अंडर आता है दूसरा वे है government के प्रोग्राम स्कीम्स government time to time ऐसी schemes निकालती है which try to improve the lives of the disadvantaged communities यानि जिनके साथ unequal treatment हो रहा है जिनका शोशन होता है उन लोगों के लिए government schemes निकालती है ताकि equality जो है maintain हो सके एसी scheme के बारे में हम पढ़ेंगे जिसका है midday meal scheme यह scheme क्या है तो हम quickly समझते हैं स्कीम के अंदर यह होता है कि जितने भी government school है वहां पर बच्चों को cooked खाना दिया जाएगा यानि कि proper meal बच्चों को provide करवाई जाएगी सारे government school में यह इस प्रोग्राम का basically summarize करूं तो प्रोग्राम midday meal program basically means to provide children with cooked lunch in all government elementary schools जितने भी government की schools है पूरे इंडिया में पूरे स्टेट में नहीं पूरे इंडिया में जितने भी government की school है वहां पे जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनको cooked lunch दिया जाएगा यानि पकावा खाना पूरा अच्छा दार रोटी सब्जी चावल सब अच्छे से उनको दिया जाएगा lunch में तमिल लाडू was the first state जहां पे यह scheme पहली बार introduced की गई थी जैसे ही तमिल लाडू में यह scheme introduced की गई थी कि सब government school के बच्चों को lunch दिया जाएगा 2001 ने supreme court ने का कि नए तमिल लाडू नए पूरे इंडिया में जितने भी states है वहाँ पे हर जगे यह scheme follow होने चाहिए और 2001 में supreme court ने का कि 6 मेने के अंदर सभी government schools में यह scheme लागू होनी चाहिए हर government school में यह program initiate करना चाहिए कि हर बच्चे को cook lunch दिया जाएगा सारे government school में private school की बात में मैं नहीं करी government school की बात कर रही हूं इस scheme को तो हमने समझ लिया midday mail scheme और क्या होता है वो भी हमने समझ लिया पट इसके benefits क्या हो है जब कोई scheme government लाई है तो उसकी कुछ benefits सोच समझ के ही तो लाई होगी कि क्यों है scheme को लाए कैसे communities advantage कर सकती है इस scheme के कुछ positive effects होए पहला यह हुआ कि poor children began in rolling and regularly attending school जो गरीब बच्चे थे वो school आने लगे पहले जो था गरीब बच्चे इतना school नहीं जाते थे बड़ जब उन्हें पता चला कि free में lunch मिलेगा और अच्छा खाना मिलेगा तो जादा और जादा बच्चे school आने लगे उन्होंने अपना school में दाखिला करवाया admission करवाया and they started regularly attending the school तो इससे क्या हुआ attendance जो थी बच्चों की वो बहुत improve हो गई सबको education मिलने लगी इसके अलावा जो caste prejudice थे यानि कि जाती के basis पे जो भेद भाव थे वो बहुत कम हो गए because सारे बच्चे जो थे वो एक साथ पर इटके खाना खाते थे in fact जो खाना बनता था जो कभी कभी जो दलित विमन थी यानि कि दलित औरते ही ये खाना बनाती थी तो पहले जो हमने पढ़ा कि caste के basis पे दलित के जो exploitation होते थे या कास के basis पे जितने भी discrimination होते थे तो सारे काफी कम हो गए because बच्चे सब एक साथ बैठके खाते थे सारे जितनी भी meals मिलती थी वो सब एक साथ बैठके खाते थे और कुछ school में ऐसा भी होता था कि जो खाना बनाते थे वो दलित विमन खाना सारे बच्चों के लिए prepare करती थी अब इसने एक बहुत अच्छा benefit यह हुआ कि जो पहले जो भूके बच्चे थे जिनको पहले खाना नहीं मिलता था वो सब पेट भर के पहले खाना खाते थे और फिर अच्छे से बढ़ाई करते थे क्योंकि खाली पेट तो हमसे वैसी पढ़ाई नहीं होती है वह सकता है अभी आप मेरा यह वीडियो देख रहे हो तो आपके हाथ में चिप्स का पैकिट हो और आप राम से वीडियो देख रहे हो क्या आपकी मम्मी ने लागे कुछ आपको लंच दे दिया और आप राम से नहीं हो किसी नहीं होती है तो इससे जो है लोग बच्चों की जू भूक थी वह काफी कम हो गई और क्योंकि उनको भूक नहीं थी तो बहुत अच्छे से पड़ते थे Reduced hunger of poor students who earlier could not concentrate on studies because of empty stomachs started paying more attention जब आपका पेट भरावा होता है जब पेट में खाना होता है तो concentration और ज़्यादा अच्छे से होता है मैं क्या पढ़ा रही है वो बहुत और ज़्यादा अच्छे से समझ आता है So ये सारे थे midday meal के benefits इतने benefits होने के बाद भी आज harsh reality ये है कि आज भी कुछ ऐसे school है जहां पे दलिट बच्चों को आज भी उनके साथ unequal treatment होता है उनका exploitation होता है उनकी dignity यानि self respect violate होती है क्योंकि लोग है मानना ही नहीं जाते और इसको accept नहीं करना जाते that everyone is equal before the law. People refuse to think of Dalit as equal despite the laws तो ये एक harsh reality है कि आज भी Dalit के साथ पर आज भी lower caste students जितने भी children है उनके साथ आज भी discrimination होता है इसका main reason ये है कि भले कितने भी laws implement कर लो कितनी भी schemes government लिया है जब तक लोगों के attitude change नहीं होगे जब तक उनके thought process यानि मान सिकता एक mentality change नहीं होगी, change नहीं आ सकता irrespective हम कितने laws बना ले, कितनी schemes ले आए till the time attitude of people doesn't change a change cannot prevail, a change cannot come in any country, any society, any community so to establish equality in a democratic society is a continuous struggle क्योंकि लोगों के attitude है वो बहुत slowly change होते हैं सालों लग जाते हैं, मान सिकता लोगों की mentality change करने में इसले जो equality को establish करना बहुत तेड़ा काम है इतना जुतना आसान, पढ़ने में लग रहा है अतना आसान होता नहीं है बहुत difficult job होता है क्योंकि लोगों के attitude बहुत दीरे दीरे change होते हैं और ये proof है कि आज भी हमारे देश में discrimination होता है on the basis of religion, caste, gender, status, इन सब के basis पे discrimination होता है inequalities आज भी exist कर रही है लग रहा होगा इंडिया में ही inequalities है तो ये बिलकुल गलत है बच्चों क्योंकि दूसरी countries, दूसरी democracies यानि दूसरी जो लोग तंत्र है वहाँ भी inequalities के साथ प्रॉब्लम ही चल रही है ऐसे constant war, लडाई ही चलती रहती है क्योंकि वहाँ पे भी inequalities exist करती है एक example लेते है United States of America USA कितनी developed country है one of the superpowers in the world, बहुत powerful country है बट इतनी powerful country में भी inequalities exist करती है तो वो example अब हम पढ़ेंगे USA में एक community रहती है African Americans ये कौन लोग है, ये अफरिका से जबर्दस्ती लाइग में लोग है जिनको slaves भी कहते है जबर्दस्ती पहले के टाइम पे इनसे काम कराया जाता है इनको brutally discriminate किया जाता था इनको इनसान भी नहीं समझा जाता था slaves की तरह इनको treat किया जाता था ये जो community है African American community ये आज भी 2021 जो आज साल चल रहा है अब तक भी they say that they are still largely unequal इनके साथ बहुत discrimination आज भी होता है तो क्या discrimination था 1950s के टाइम पे ये जो African American community इनको बहुत बुरी तरीके से treat किया जाता था they were treated extremely unequally in United States और इनको जो basic rights होते हैं जो basic human अधिकार होते हैं मानव अधिकार होते हैं वो तक भी नहीं दिये गए थे इनके लिए कोई law नहीं था इनके लिए कोई कानून नहीं था जो ये ensure कर सके कि इस community को equal rights मिले In fact इतना बुरा discrimination होता था कि अगर कोई African American bus में travel कर रहा हो seat पर बैठा हो और कोई white यानि कि जो US ने काई जो कोई native white हो यानि कि जो अमेरिका में ही बच्पन से रहा हो जो गोरा हो एक white उनहीं कहते हैं जो कोई white person आके अगर उनसे seat मांगता था African American से तो African American मना नहीं कर सकते थे they had to give their seat to a white person या फिर वो बस में उनके लिए एक अलग section बना रखा था कि जो बस के जो पीछे की seats है वहाँ जाके ये लोग बैठे जो आगे की seats है that will be occupied by white men तो इस टाइप का discrimination होता था और 1955 में ऐसा ही एक incident हुआ Rosa Parks के साथ Rosa Parks एक African American वोमन थी जो एक दिन याने की 1st December 1955 को अपने job से अपने काम से वापिस लॉट रही थी and she was extremely tired पूरा दिन भर का काम करके वो बहुत ठक गई थी and उनको बस की जो seat थी वो वहाँ बैठी थी इतने में एक white man आया एक white आदमी आया और उस white आदमी ने Rosa Parks से कहा जो कि एक African American थी कि you know just get up and give me the seat कि जो seat है जिस पे तुम बैठी हो उठो वहाँ से मुझे वो seat दो क्योंकि मुझे बैठना है Rosa Parks इतनी थकी भी थी उस दिन इतनी टायर्ट थी शी वाज एक्स्क्रीमली टायर्ट आफ्टर हर एक टायरिंग होल टायरिंग डे इतनी ठगी थी कि रोजा पाक्स ने मना कर दिया कि मैं अपनी seat नहीं दूँगी उनका एक मना करने से एक बहुत बड़ा एजिटेशन स्टार्ट हो गया पूरे युनाइटेज सेट अफ अमेरिका में पर एक आवाज उठी कि जो आफ्रिकन अमेरिकन के साथ जो ये अनिकुल ट्रीटमेंट होता है इसके अगेर इस्टेक आवाज उठी उसका क्रेडिट रोजा पाक्स को जाता है जिसने मना कर दिया था उस दिन पर्स दिसेंबर नाइंटीन 55 को अपनी seat एक वाइट मैं को देने के लिए इससे पूरे युनाइटेज स्टेट्स में हाइलाइट कि कितने गलत तरीके से कितने बुरी तरीके से अफरिकन अमेरिकन्स को ट्रीट किया जाते है और उनके लिए कोई लॉज नहीं है So her refusal that day started a huge agitation against the unequal ways in which African Americans were treated पूरे युनाइटेज स्टेट्स में एक विरोज चालू हो गया एक प्रोटेस्ट टार्ट हो गया अगेंस द अनइक्वल वेज जितने भेरभाव अफरिकन अमेरिकन्स के साथ युनाइटेज स्टेट्स में होते थे और इस अजिटेशन इस प्रोटेस्ट के कारण 1964 में सिवल राइट्स मुवमेंट स्टाट हुआ इस प्रोटेस्ट के साथ इस अगिटेशन के साथ सिविल राइट्स मुव्मेंट स्टाट्वा और 1964 में सिविल राइट्स आया जिसने यह क्लिरली स्टेट कर दिया कि किसी भी आफ्रिकन अमेरिकन को या इन फाक्ट यूएसे में जो भी लोग रहते हैं आफ्रिकन अमेरिकन के साथ नहीं किया जा सकता वेदर यूएसे में उनके अगेंस किसी भी टाइब का डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता अगर अगर अधर बाइग बहुत स्क्रिक्ट आक्शन लिए जाएंगे तो जो पहले जो अफ्रिकन अमेरिकन बच्चों की लिए अलक स्कूल हुआ करते थे जहां पर वो जाके पढ़ते थे बट विद इस आक, Civil Rights Act of 1964, इस Civil Rights Act ने ये भी स्टेट किया कि all schools shall be open for all students, जितने भी स्कूल हैं, वो African American students भी attend कर सकते हैं और वो non African American students भी attend कर सकते हैं, ये पहले नहीं था, African American और white लोगों के अलग-अलग schools होते थे, कि इस school में white people, white students, white children will only study and African American के अलग schools होते थे, जहाँ पे सिर्फ गोई बढ़ सकते थे, बट ये जो act आया, इसके according, सारे schools सब बच्चों के लिए open थे, irrespective of their race, religion और national origin, लेकिन इतना ये civil right act आने की बावजूद, आज भी 21st century, 2021 तक भी African Americans के साथ discrimination होता है, आज भी वहाँ इतने cases आते हैं, जब उनके साथ exploitation हो, जब उनको गलत तरीके से treat किया वा हो, आज भी African Americans continue to be the poorest in the country, that is USA, आज भी इनके साथ discrimination होता है, और exploitation होता है, तो civil rights movement से बहुत protest हुआ था, जिसके कारण 1964 में आये civil rights act, तो यह आपको याद रखना है क्योंकि एक्जाम में यूशुली इस पे 4 माप का या 5 माप का question आता है, कि कैसे civil rights movement स्टार्ट होए, civil rights movement के स्टार्ट होने पे civil rights act कैसे आया, और civil rights act में क्या क्या लिखा था, कैसे equality जो है civil rights act में safeguard को यह हम कितनी ही equality की बात कर लें, कितने ही laws बना लें, कितनी government schemes आ जाएं, बट equality को establish करना एक challenge है, no country can be described as completely democratic, याने कि इंडिया हो या US से हो, किसी भी country को हम पूरी तरह से democratic नहीं बोल सकते, क्योंकि कुछ communities या कुछ individuals या कुछ groups ऐसे होते हैं, जो हमेशा इस idea को expand करना चाहते हैं, they want more and more inclusivity, they keep pushing this idea of equality की, ताकि जो equality है, वो और जादा, you know, हर कोई equal feel कर सके, और जादा इस idea को हम enlarge कर सके, बड़ा कर सके, so there are always communities और individuals, जो equality को जो है, expand करना चाहते हैं, extend करना चाहते हैं democracy में, इसके कारण, कोई भी country जो है democratic नहीं कहला सकती, and the struggle for equality and dignity, समानता और स्वाभिमान, self-respect की जो ये लड़ाई है, ये continuous है, ये constant है, ये struggle होता ही है, और चला आ रहा है, और चलता ही रहेगा, because no country can be ever described as democratic, क्योंकि हर country में ऐसी communities होती हैं, इसे individuals होते हैं, जो inequalities या तो face करते हैं, या फिर वो चाहते हैं, कि जो inequality का जो idea है, ये और ज्यादे expand हो, और ज्यादे हम inclusive हो सके, किसी भी community के साथ कोई inequality का, कोई भेदभाव, कोई dissemination, exploitation ना हो, So, establishing equality and maintaining dignity is a constant struggle that still exists in most of the democratic countries. तो ये था पूरा chapter, इसमें हमने पढ़ा equality क्या होती है, equality का meaning क्या होता है, inequalities इंडिया में क्या होती है, constitution में equality का क्या provision है, और हमने पढ़ा government कैसे implement करती है equality को, फिर हमने law पढ़े, law और government scheme के थुरू implement करती है, हमने ये जाना, फिर हमने mid-demand scheme पढ़ी, फिर हमने ये भी देखा कि दूसरी democracies में भी inequality के issues जो है, exist करते हैं, और फिर हमने देखा challenges democracy के क्यों है, So, that was all in this chapter, I hope आपको इन chapter पूरा अच्छे से समझ आया हो, and अब हम बात करेंगे, unacademy की free special classes की, याने के classes as the name suggests, बिल्कुल free होती है, और यहां पे क्या होता है, क्या features है, तो यहां पे आप educators से real time में interact कर सकते हो, आप live classes attend कर सकते हो, जहां पे आप educators से बात कर सकते हो, अभी मेरा तो यह pre-recorded video आइस यहां पे मैं आप से बात नहीं कर सकती, but unacademy की free special classes में आप educators से बात कर सकते हो, लाइव, educators आप से कुछ question पूछेगा, जिसके आप answer कर सकते हो, प्लस आप भी अपने कोई doubts educators से पूछ सकते हो, और वो on spot वहां पे उन doubts को clear करेंगे, इसके अलावा अगर आपके जो दोस्त आपके साथ unacademy की classes अटेंड कर रहे हैं, आपके relative की आपके कोई cousin है, या आपके कोई जान पेचान की लोग हैं जो यह classes अटेंड कर रहे हैं, और जब sir या ma'am कोई question पूछता है, तो आप यह देख सकते हो, कितने आपके दोस्तोंने सही थिया और कितनोंने गलत थिया, और आपके answer सही थे या गलत थे, यानि यह pole leader board है, which will help you compete with your friends, तो यह तो features है, free special classes के, अब हम बात करेंगे unacademy के subscription features के, यानि कि unacademy अगर आप subscribe करते हैं, आप unacademy का जो app उसको download करके कोई subscription लेते हैं, तो आपको क्या benefits मिलेंगे, तो आपको बहुत सारे benefits मिलेंगे, और वो benefits क्या है, सबसे पहला benefit जो मुझे बहुत बड़ा benefit लगता है, वो यह है, आप अपने घर से किसी भी time, किसी भी position में पढ़ सकते, you get to learn from the comfort of your house, आप लेट के पढ़ो, आप खाते खाते पढ़ो, आपका comfort zone बना रहेगा, और जब comfort zone में रहते हैं, तो हम अच्छा पढ़ते हैं, so you get to learn from the comfort of your house, आपको study material and academy की तरफ से मिलेगा, जो भी आप subject में रोल करते हैं, जो भी course आप पढ़ना चाहते हैं, उसका पूरा subject material and academy आपको देगा, plus, जैसा मैंने पहले बताया था, start में, you get to learn from the top educators, one of the finest educators of India, जो की बहुत highly qualified है, अपने अपने fields में, आपको regular doubt clearing sessions होते हैं, जैसे आप physical class में ma'am से, ma'am ma'am करके questions नहीं पूछते, वैसे आप educators से live questions पूछ सकते हैं, अपने सारे academic doubts को clear कर सकते हैं, आपका पूरा syllabus बहुत अच्छी से cover करता है, practice test होते हैं, ताकि आप analyze कर सकते हैं, अपनी performance, light test होते हैं, जो की एकदम आपको exam वाली feeling देगी, जाप एकदम live आपको सारे answers देने होते हैं, आपको एक first mentor मिलता है, जो आपको guide करता है, कि कैसे course को cover करना है, कैसे नहीं करना है, कैसे हम improve कर सकते हैं, अपनी performance, मैं तो benefits बताते हैं, बताते ही ठक चुकी हूँ, और आप कुछो करना है, आपको unacademy का subscription लेना है, prices आपके screen पे दिये वे हैं, अलग packages हैं, 24 month, 18 month, 15 month, 12 month, 6 month, अलग-अलग packages हैं, आपको जो package suit करता है, अपनी requirement के according, आपको इभी package ले सकते हैं और आप अगर screen के extreme site पे देखेंगे, तो वही price आपको 10% discount के बाद दिख रहे होंगे, और यह 10% कैसे मिलेगा, कैसे मिलेगा, तो जैसा मैंने starting में बताया था यार, अगर आप मेरा code use करोगे, P, J, A, I, N, 10, अगर आप मेरा code use करोगे, तो आपको सीधा-सीधा 10% मिल यूँकि एक week के अंदर आपको अपने results improve होते वे दिखेंगे, maximum 15 days, results improve होते वे दिखेंगे, तो अगर आप अच्छे marks चाहिए है, अगर आपको if you want to be the best in the class, if you want to be the best, तो अनकाडमी पे अभी subscribe करो, because you get to learn from the best at अनकाडमी, इसके अलावा होता है, एक और subscription, जिसे कहते है, iconic subscription, अब iconic subscription क्या और वो normal subscription क्या तो इसको एक example से समझो, वो यह कि suppose आपको flight में travel करना हो, अब flight में business class भी होता है, और normal economic class भी होता है, अब जाना तो plane तो तौनों को same destination पे बैठाएगा, या फिर plane भी बहुत वड़ा privileged हो गया, train की बात करो, train में जनरल डबा भी होता है, एक AC AC भी होता है, AC में 1st AC, 2nd AC, 3rd AC होता है, होता है ना, होता है ना, train में तो हम सबने travel किया ही होगा, तो train में जाना तो हम यह एक ही जग है, अब हम जनरल में बैठके जाएगा, या AC में क्या फरक पड़ता है, फरक पड़ता है, और फरक है हमारा comfort का, तो AC वाले coaches ज्यादा comfortable ह होंगे, 1st AC का कोच सबसे ज़्यादा comfortable होगा, as compared to general, general डबे के जो भी comfort होते हैं, तो वैसे ही अगर आप iconic subscription लेते हैं, तो आपको और ज़्यादा benefits मिलेगा, और comfort light में आएगा, और luxuries मिलेगी, तो normal subscription से क्या ज़्यादा features मिलेंगे, तो iconic subscription में आपको एक personal mentor मिलेगा, यानि के एक personal friend जैसे mentor मिलेगा, जो आपको अच्छे से guide करेगा, कि कैसे आप progress कर सकते हैं, कैसे, you know, आप अपनी performance improve कर सकते हैं, basically आपको एक lifetime friend मिल जाएगा, और academy की तरफ से, यहाँ पे live doubt sessions होंगे, यानि कि live जैसे आप पढ़ रहे हो, बैसे बैसे आपको जो भी doubts सारे academic doubts, वो सब clear करते वें जा सकते हो, इसके अलावा आपको weekly reports मिलेंगी, यानि कि पूरे week में आपने कैसा perform किया, कैसे और better perform कर सकते थे, या कहां कहां आपने improve किया, पर अब कहां और improve कर सकते हो, ति पूरी analysis आपको आपकी पूरी week में, पूरे हफते में, जितनी आपकी जैसी performance थी, वैस वैसे आपको हर हफते एक report मिलेगी, parent और educator का connect होगा, यानि कि आपके parents के मन में कितने सवाल होते हैं, मेरा बच्चा कौन से stream ले, कितना पड़े, यह तो पढ़ाई नहीं करता है, कैसे अपने आपको improve कर सकता है, कैसे अच्छे तो पढ़ाई कर सकता है, इसको हम और क्या-क करवाई, जिससे इसकी जो learning capacity है, जो memory है, या जो personality है, वो improve हो सकती है, इतने सारे questions हमारे parents को होते हैं, इस सारे questions, educators जो है, एक parents teacher meeting के आप इसे समझ दीजिए, educators आपके parents के सारी doubts, सारे, जितने भी उनकी queries है, सब solve करते हैं, तो बच्चों की to queries solve होती है, parents की भी queries यहां पे solve हो और unacademy का एक और जो main important feature है, वो है, कि एक study planner unacademy आपको बना के देगा, याने कि इस दिन आपको कितने chapters पढ़ने हैं, इस week में आपको कितने chapters cover करने हैं, क्या आपका time table होना अची है, पूरा एक आपका study है, पढ़ाई का पूरा एक plan बना के unacademy आपको देती है, तो इतन महनत आज के time पर कौन करता है, इतनी महनत हम अपने बच्चों पर भी नहीं करते हैं, हमारे parents भी आजकर हम पर इतनी महनत नहीं करते हैं, but unacademy इतनी महनत आप भी करना चाहता है, हम तयार है महनत करने के लिए, but आपको क्या करना है, आपको सिर्फ ये subscription लेना है, और अलग आपको स्क्रीन पर दिख रहे है, आपने corner की तरफ, screen के corner की तरफ, ये 10% के से मिलेगा, मेरा code यूज करने से मिलेगा, जो कि है P.J.A.I.N.10, अगर आप ये code यूज करते हैं, आपको सीधा-सीधा 10% off मिलता है, तो किस चीज़ का wait कर रहे हो, unacademy का app डाउनलोड करो, enroll yourself to any course of your choice, जितने courses में enroll करने, enroll करो, और मेरा code use करो, और your journey towards perfection will start, your journey towards being the best will start, क्योंकि आन अगादमी पे आप best educator से परते हो, और आप best content परते हो, तो obviously improvement तो हो गई, और अगर आपको ये video मेरा पसंद आया हो, तो please, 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 like, share and subscribe to our channel, like this video, share this video to amongst your friends, relatives, क्या CMH, कि जितने भी आपकी लोग हैं, जिनना आप जानते हो, और सोचते हो कि ये video उनके लिए beneficial होगा, तो please, share it with your friends, and subscribe to our channel, that is unacademy channel, अगर आपने bell icon अभी तक हिट नहीं करा है, तो please hit the bell icon as well, ताकि आपको unacademy के एकदम notification और update सबसे पहले मिल सके, so that was all from my end, thank you so much for staying tuned and watching this video towards the end, together we can crack any exam, so let's crack it with unacademy, thank you so much, this was Patiksha Jain, and I hope आपको पूरा चाटन clear होगा, please like, share and subscribe to this video, and let's meet with our next chapter, साथ में पढ़ेंगे, अच्छ से पढ़ेंगे, and we'll crack all our exams, so let's crack it, thank you so much.